सो हे गाइस, welcome है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। सो गाइस, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वाले यहाँ पर वीडियो में बताया हुआ है कि आपको बिहार सरकार की तरफ से आपको प्रोविजन डिपार्टमेंट में एक न्यू रिक्वायरमेंट आ चुकी है, जिसके लिए आप आज के डेट से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। सो इस रिक्वायरमेंट से रिलेटेड जो कंप्लीट जानकारी थी, जैसे कि आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी, साथ ही साथ फिजिकल कैसे होगा, एग्जाम प्रोसीजर क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, इस टॉपिक पर मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखा है। यहाँ पर आपको वह वीडियो देखने को भी मिल जाएगा। साथ ही साथ इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, जाकर के आप डायरेक्टली वॉच कर सकते हो। सो चलिए, यदि आपने वह वीडियो देखा हुआ है और यदि आप इंटरेस्टेड हो इस रिक्वायरमेंट में अप्लाई करने के लिए, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप इस रिक्वायरमेंट के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हो। इस वीडियो में आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर के प्रिंट तक का कंप्लीट प्रोसीजर दिखाने वाला हूँ, सारी एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया के साथ एंड सारी स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी देने वाला हूं। सो वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। इस रिक्वायरमेंट में अप्लाई करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप यहां पर देख सकते हो, आप थ्री स्टेप में इस फॉर्म को कंप्लीट करोगे। सबसे पहले फर्स्ट टाइम आप इस वेबसाइट पर विजिट करते हो तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, फर्स्ट स्टेप है। तो आप रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then आपको यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशंस देखने को मिल जाएंगे, जो आप चाहो तो यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो, अदरवाइज मैंने सारा डिटेल आपको प्रोवाइड कर रखा है। सिंपली टर्म एंड कंडीशन को आप यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे and proceed to registration and payment, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। Then आपको यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल को फिलअप करनी होगी। चलिए स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हो आप अप्लाई कर रहे हो प्रोविजन कांस्टेबल के लिए, जिसमें आपको अपना पूरा नेम फिल करना है, जिसमें फर्स्ट नेम आप इस सेक्शन में फिल करेंगे, मिडिल नेम आप इस सेक्शन में फिल करेंगे यदि है तब, अदरवाइज आप इससे ब्लैंक रहने देंगे एंड सर नेम आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा नेशनलिटी आपका क्या है, तो जनरली आप इंडियन को सेलेक्ट कर लेंगे। Then आपको अपना present and active mobile number इस सेक्शन में फिलअप कर लेना है। आपका जो भी ईमेल आईडी होगा, ईमेल आईडी आप करेक्ट इस सेक्शन में फिल करेंगे। Then आपको यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो डोमिसाइल अगर आपका बिहार का है तो आप जनरली यहाँ यस ऑप्शन पे टिक करेंगे। Then आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना होगा, मेल फीमेल जो भी आपकी जेंडर होगी। Then यदि आप यहाँ पर यस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हो तब आपको यहाँ पर हर एक ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि unreserved, E W S, E B C, S C, S T, जो भी आपका ऑप्शन है, जो भी आपकी कैटेगरी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। बट यदि आप बिहार से बिलोंग नहीं करते या फिर बिहार का रेसिडेंट सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है, उस कंडीशन में आपको यहाँ नो ऑप्शन पे टिक करना होगा। तब आपको देखने को मिल जाए कि आपका रिजर्वेशन कैटेगरी में नहीं आओगे, आप जनरल कैटेगरी से अप्लाई कर सकते हो। चलिए आपके अकॉर्डिंग जो भी होगा आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। Then date of birth आपको यहाँ सेलेक्ट करना होगा, जिसमें जो भी आपकी डेट होगी वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे ऑप्शन की मदद से। Then आपकी जो भी मंथ होगी वो आप यहाँ ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर ईयर को आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको और दो ऑप्शन मिल जाएंगे। यदि आप गवर्नमेंट ऑफ बिहार में एम्प्लॉय हो, गवर्नमेंट एम्प्लॉय, तो यस सेक्शन में क्लिक करेंगे, अदरवाइज नो ऑप्शन में ही क्लिक कर लेंगे। एक्स सर्विसमैन हो तो यस करोगे, अदरवाइज नो ऑप्शन पे ही टिक कर लोगे। Then सारी डिटेल चेक करेंगे एंड प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
Then यहाँ पर आपको कुछ बेसिक डिटेल देखने को मिल जाएंगे, जो सारी डिटेल आपने फिलअप करी है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, टर्म एंड कंडीशन आप यहाँ पर एक्सेप्ट करेंगे, जो कैप्चा देखने को मिलता है एज it is इस सेक्शन में फिल करेंगे। Then आप यहाँ पर देख सकते हो अगर आप जनरल ओबीसी से अप्लाई करते हो तो आपको छः सौ पचहत्तर रुपये का पेमेंट करना होगा, बट यदि आप S C S T category से अप्लाई करते हो तो मात्र आपको एक सौ अस्सी रुपये का पेमेंट करना होगा। वो आप यहाँ पर चेक करेंगे, सारी डिटेल आपके सही हैं तब आप यहाँ पर मेक पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक करके प्रोसेस को आगे करेंगे। अदरवाइज डिटेल चेक करेंगे, कोई गलती होता है तो आप एडिट एप्लीकेशन डिटेल ऑप्शन पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। Then guys आपका पेमेंट गेटवे पेज इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आप चाहो तो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो, या फिर इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हो, या फिर भीम यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हो तो भी आप यहाँ पर इजीली कर सकते हो। डेबिट कार्ड से पेमेंट करना है, क्लिक करोगे, then card number यहाँ फिल करोगे, मंथ ईयर फिल करोगे, सीवीवी नंबर फिल करोगे, कार्ड होल्डर नंबर फिल करने के बाद पे now option पर क्लिक करके आप अपने पेमेंट को यहाँ पर कंप्लीट कर लोगे।
Then guys आपका पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। Then आपका पेज इस प्रकार से ओपन होगा। आपको simply proceed to fill application form इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशन देखने को मिलेंगे, तो आप इसे यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो। आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। Then proceed to fill application form इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then आपका एप्लीकेशन फॉर्म इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। स्टेप बाय स्टेप बात करें तो सबसे पहले फादर नेम आप इस सेक्शन में फिल करेंगे, मदर नेम आप इस सेक्शन में फिल करेंगे, मैरिटल स्टेटस मैरिड हो अनमैरिड हो इस ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट कर लोगे। यहाँ पर आपको आधार नंबर ऑप्शनल है तो आप चाहो तो यहाँ दे सकते हो, अदरवाइज इंपॉर्टेंट नहीं है। आइडेंटिफिकेशन मार्क, आपके बॉडी पर कोई भी मोल है, मार्क है, कोई भी कट मार्क है तो वो आप यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, फिलअप कर लोगे। यहाँ पर यदि आपके फ्रीडम फाइटर है, आपके फैमिली आप हो फ्रीडम फाइटर, तो आप यहाँ यस ऑप्शन पर टिक कर लोगे, अदरवाइज नो ऑप्शन को ही टिक रहने दोगे। Then आपको यहाँ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल देना होगा। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस रिक्वायरमेंट के लिए ट्वेल्थ क्लास तक आपका इंपॉर्टेंट है होना चाहिए, तो आपको यहाँ पर अपने ट्वेल्थ क्लास करके डिटेल को देनी होगी, जिसमें मैट्रिक क्लास के डिटेल आप यहाँ पर फिल करेंगे, जिस भी स्कूल से, बोर्ड से, यूनिवर्सिटी से आपने अपना टेंथ कंप्लीट किया उसका नेम आप इस सेक्शन में फिल करेंगे। एंड पासिंग सर्टिफिकेट नंबर या फिर मार्कशीट नंबर जो आपका होगा सर्टिफिकेट में, वह मार्कशीट नंबर आप यहाँ पर फिल करेंगे। एंड आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट इशू डेट देना होगा, जिसमें अपना डेट, मंथ और ईयर ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट कर लेंगे, या डेट जो है आपके सर्टिफिकेट में भी देखने को मिल जाएगा। ठीक उसी प्रकार से आपको ट्वेल्थ क्लास की भी डिटेल यहाँ पर देनी होगी, जिसमें जहाँ पर भी आपने स्कूल, जो भी स्कूल, जो भी बोर्ड से आपने कंप्लीट किया, यहाँ पर आप जनरली टाइप कर सकते हैं। पासिंग सर्टिफिकेट नंबर टाइप करेंगे एंड कैलेंडर की मदद से यहाँ पर आप अपने डेट ऑफ सर्टिफिकेट को यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे। नीचे वाले सेक्शन में आपको अपने एड्रेस डिटेल देने होंगे, जिसमें परमानेंट एड्रेस आपको सबसे पहले देना है, तो आपको अपना हाउस नंबर, फ्लैट नंबर जो भी होगा आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। स्ट्रीट, मोहल्ला नेम जो भी होगा आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड विलेज टाउन नंबर यहाँ फिल कर लेंगे।
नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस जो भी होगा आप यहाँ पर फिल करेंगे, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड आप यहाँ पर टाइप कर लेंगे। जो भी आप यहाँ पर परमानेंट एड्रेस फिल करते हो, यदि वही आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस है तो आप यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, जनरली यहाँ यस ऑप्शन पे टिक करेंगे तो एज इट इज़ आपका नेम आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस में भी फिलअप हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस अलग है तो आप अपने अकॉर्डिंग फिर से यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। नीचे सेक्शन में आपको क्रिमिनल केसेस के बारे में जानकारी देनी होगी। यदि आपके ऊपर कोई भी केस है, कोई भी आपका केस चल रहा है तो आप यहाँ जानकारी उसकी दे सकते हो यस ऑप्शन पे क्लिक करके। अदरवाइज जनरली आपको यहाँ पर सारे ऑप्शंस में इस प्रकार से नो ऑप्शन पे टिक कर लेना है। देन यहाँ पर आपको अपने पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ अपलोड करने होंगे। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि पासपोर्ट साइज फोटो आपका बैकग्राउंड आपका वाइट होना चाहिए, साथ ही साथ जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और उसमें आपका डेथ ऑफ फोटो जो है आपको मेंशन किया हुआ होना चाहिए। तो यह बात को आप ध्यान रखोगे, अदरवाइज आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है। तो आप जनरली यहाँ से अपलोड कर सकते हो ब्राउज ऑप्शन पे क्लिक करके। देन नीचे सेक्शन में आपको यहाँ इंग्लिश में अपने सिग्नेचर को अपलोड करने हैं ब्राउज ऑप्शन पे क्लिक करके, एंड हिंदी में यहाँ पर अपलोड करने होंगे ब्राउज ऑप्शन पर क्लिक करके। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि सिग्नेचर भी आपको ब्लैक पेन या फिर ब्लू पेन पर व्हाइट पेपर पर करके यहाँ पर अपलोड करने हैं, जिन बातों का आप यहाँ पर ध्यान रखोगे। देन सारी डिटेल आप अच्छे से चेक करेंगे एंड यहाँ प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपका पेज प्रीव्यू ओपन हो जाएगा। सारी डिटेल जानकारी आप अच्छे से चेक कर लेंगे। देन यदि आपकी सारी जानकारी सही है तो आपको डिक्लेरेशन ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आप इस ऑप्शन पर टिक कर लेंगे। देन जो भी आप कैप्चा यहाँ देखने को मिलता है एज इट इज आप इस ऑप्शन पर फिल करेंगे एंड सबमिट एप्लीकेशन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। देन गाइज आपका एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप फ्यूचर रेफरेंस के लिए इसका एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड करके रख सकते हो, प्रिंट करके रख सकते हो। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट एक्नॉलेजमेंट, इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने एप्लीकेशन स्लिप को प्रिंट आउट एक बार ले लोगे। सो गाइज इस प्रकार से आप इस रिक्वायरमेंट के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। आई होप इस वीडियो की मदद से आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करने के साथ साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।